पिछले एक वीडियो में मैंने आपको बताया था दुनिया में पाए जाने वाले कुछ अजीब औ गरीब कुसीन के बारे में जहां इल्लियों वाले चीज से लेकर लोग टरैंटुला मकडी तक खाते हैं हमारे भारत में अगर ऐसी कोई डिश या ऐसा कोई कुसीन खाया जाता है तो प्लीज कॉमेंट सेक्शन में उसे जरूर हमारे साथ शेयर करें लेकिन फिलहाल इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ ऐसे ही कुछ और भी जादा वीर्ड खाने की चीजों के बारे मे जो आपके लिए तो बहुत ही अजीब और गंदा है लेकिन जहां इन्हें खाया जाता है वहां के लोगों के लिए ये शाही पनीर या दम आलू से कम नहीं कहने का मतलब ये है कि वहां के लिए इस तरह का खाना एक डेलिकेसी माना जाता है तो बढ़ते हैं इस वीडियो मे से लेकर 10,000 डॉलर्स तक जा सकता है यानि कि हमारी करंसी में इसका प्राइस 1,70,000 रुपे से लेकर 6,80,000 रुपे तक पर किलो हो सकता है ये बनता कैसे है और ये इतना महंगा क्यों है दरसल इसे बर्ड नेस्ट सूप बोला ही इसलिए जाता है क्योंकि ये बनता है कठिन साफ सफाई का रिजर्ट है इसका प्राइस जिन लोगों ने इस सूप को टेस्ट किया है उनका कहना है कि इसकी कंसिस्टेंसी एक जेली की तरह है क्योंकि ये बना होता है स्विफलेट बर्ड के सलाइवा और उनके पंक से और इसकी बहुत ही थौरो साफ सफाई करने के बाद ही इसे खाया जाता है, यानि कि चाइना के लोग अब जिन्दा स्कॉर्पियन, मकडी, कुत्ते, बिल्ली इन सब से उपर उठके पक्षियों का थूक पीना पसंद कर रहे हैं नेक्स्ट आप इस ड्रंकन श्रिम्प, चाइना में ही बनने वाली एक और डेश है, जी हाँ ये भी चाइना की ही डेश है ड्रंकन श्रिम्प, ये दूसरे देशों में खाये जाने वाले श्रिम्प से बहुत ही अलग है, ऐसा क्यों? दरसल चाइना के कुछ शहरों में इन्हें जिन्दा खाया जाता है लेकिन ज़रा ठैरिये तो सही चाइना के लोग इसे ऐसे ही नहीं खाते हैं और इसे पकाया भी नहीं जाता है इन्हें खाने के पहले बेहत टेज और स्ट्रॉंग एलकोहॉल से इन्हें स्टंग किया जाता है उसके बाद ही इन्हें चाइना के लोग बड़े चाव से खाते हैं I guess टली होने के लिए और अगर अपनी भाशा में इसका उल्ले किया जाए तो श्रिम्प को टली किया जाता है और जब वो होश में नहीं हो तो उसको निप्टा दिया जाता है याक पीनिस कमाउन रेली इसका भी वोईस ओवर करना पड़ेगा क्या I mean ये तो इटली के कासु माज़ू यानि की मैगट वाले चीज और कैनेडा के रॉकी माउंटेन उइस्टर से भी गंदा है लेकिन जह जाने वाली इस डिश का नाम वैसे तो Dragon in the Flame of Desire है और हो भी क्यों ना कोई किसी भी Chinese डेस्टो में जाकर ये तो नहीं बोलेगा या एक याक का देना प्लीस हम लोगों के लिए ये डिश definitely बहुत ही अजीब है which is an understatement लेकिन इसे खाने वाले लोगों का कहना है कि इसका स्व इसका नाम सुनकर आपको कुछ याद जरूर आया होगा लेकिन जो आप सोच रहे हैं ये वो बिल्कुल भी नहीं है ये उससे भी गंदा है इस delicacy को खाया जाता है Scotland में और इसे बनाने के लिए एक पूरी भेड का इस्तिमाल किया जाता है यानि कि एक sheep का इस्तिमाल किया ज बलकि जिस भेड को काटा जाता है उस ही के पेट में उस ही भेड के लंक्स दिल और लिवर को तीन घंटे के लिए उबाला जाता है और उसके बाद सर्व किया जाता है ओटमील प्याज और कुछ मसालों के साथ यक लेकिन Scotland की ही कुछ जगाओं पर sheep के पेट की जगा artificial casting का भ बता था कि बाहर के देशों में उसके ही ओर्गन्स को उस ही के पेट में पका कर भी खाते हैं Next up is नाग जी अब जब अजीब तरह के खाने की बात हो रही है तो इस दिश का नाम सुनकर तो ऐसा लगता है कि इसमें किसी जानवर की नाग का इस्तमाल किया जाता है लेकिन आप को बता दें कि इसमें नाग का ही नहीं बल्कि पूरे जानवर को ही खाया जाता है और ये जानवर भी कोई ऐसा वैसा जानवर नहीं है, ये हैं छोटे छोटे Octopi, और इन्हें Deep Sea से पकड़ा जाता है, लेकिन सिर्फ इतना ही नहीं, इन्हें खाने के लिए सबसे खतरनाक भी माना जाता है, यानि कि ये खाना सिर्फ आपकी भूग ही नहीं मिटाएगा, बलकि आपकी भूग को पर्मानेंटी मिटा सकता है तो इसे खाने वाले होश्यार दरसल ये dangerous इसलिए है क्योंकि एक octopus के हाथों या पैरों में suction cups लगे होते हैं जो की बेहत चिप-चिपे होते हैं और इसे खाने वाले व्यक्ति की जीप पर ये बड़ी आसानी से चिपक जाते हैं और उसके गले में फंस कर उसे चोब भी कर सकते हैं और ऐसे कई cases हैं जहां पे नागजी खाने के बाद on the spot लोगों की death हो गई है और इतना ही नहीं इसे dangerous बनाने के लिए इसे पूरा खाया जाता है याने कि इसे काटा नहीं जाता बलकि पूरा निगल लिया जाता है दुनिया में कई तरह के सूप कंसूम किये जाते हैं और सूप को एक तरह से काफी healthy भी माना जाता है सबसे ज़्यादा सूप चाइना और जापान में पिये जाते हैं क्योंकि वहाँ की रोज मर्रा की जिंदगी में सूप सबसे common चीज है सपर में, डिनर के साथ और कभी-कभी तो breakfast में भी वहाँ के लोग सूप ही पीते हैं लेकिन ये सूप दुनिया का सबसे unusual यानि की सबसे गिनोना सूप है जिसके बारे में सोचते ही शायद आपको उल्टी भी आ जाए लाउस नाम के देश में ये सूप एक डेलिकेसी मानी जाती है और वहाँ के लोग इसे बड़े चाव से पीते भी है इसमें जो ingredients इस्तिमाल होते हैं वो है चीटियों के अंडों का mixture जिसमें कुछ अंच सफेड चीटियों के embryos का भी रहता है और इस सूप को जादा खटा करने के लिए चीटियों के बच्चों को भी मिला दिया जाता है कुछ लोगों का तो मानना है कि इसका टेस्ट श्रिम्प की तरह आता है अब मैं तो vegetarian हूँ उसले मुझे श्रिम्प का टेस्ट भी नहीं पता आप में से कुछ लोगों को याद होगा कुछ साल पहले DDT powder आया करता था जिसको छिड़क के हम चीटियों को भगाते थे लेकिन लाउस के लोगों को कोई tension ही नहीं है उन्हें चीटियों को भगानी की ज़रूरत ही नहीं है तो ये थे और कुछ ज़रूरत से ज़ादा अजीब और गरीब और weird खाने की dishes जो चाइना जैसे देशों में खाई जाती है अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे like और share जरूर करें और जन्नाट वैक्स की official merch जो की live हो चुकी है इस वीडियो के नीचे description है description के नीचे आपको सारी official merch जन्नाट वैक्स की दिख जाएगी प्लीज उसे check out जरूर करें बाई प्लीज बाई